नमस्ते, मैं हूं एल्विस। देखते हैं खेल की दुनिया का मुख्य समाचार। बीडब्ल्यूएफ विश्व रैंकिंग, pv sindhu टॉप फाइव में वापस, एच एस प्रणॉय टॉप टेन में। मनु भाकर ने भारतीय टीम के साथ मिलकर जीता रजत पदक। karman kaur thandi बनी भारत की नंबर वन महिला एकल टेनिस खिलाड़ी। और अब देखते हैं समाचार विस्तार से। दो बार की Olympic पदक विजेता badminton star player pv sindhu ने तीन साल से अधिक समय में पहली बार महिला एकल शटलरों के लिए बैडमिंटन विश्व रैंकिंग में टॉप फाइव में वापसी की है। सिंधु ने विश्व दौर के यूरोपीय चरण के लिए यात्रा नहीं की है, जबकि उनकी हमवतन साइना नेहवाल महिला एकल में बढ़त बने हुए हैं। सिंधु ने रियो Olympic की स्वर्ण पदक विजेता कैरोलिना मैरिन को पछाड़कर बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में पांचवें स्थान पर पहुंच गई, जिसे मंगलवार 25 अक्टूबर को अपडेट किया गया। लेटेस्ट अपडेट से पहले pv sindhu सितंबर 2019 में महिला एकल चार्ट को शीर्ष पांच में थी। सिंधु अगस्त में राष्ट्रमंडल खेलों के बाद से दौरे पर नहीं खेली है। खेलों में महिला एकल वर्ग में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारतीय शटलर चोट के कारण Tokyo में विश्व चैंपियनशिप से चूक गई। सिंधु ने विश्व दौरे के यूरोपीय चरण के लिए यात्रा नहीं की है, जबकि उनकी हमवतन साइना नेहवाल महिला एकल में बढ़त बनाए हुए हैं। इस बीच एच एस प्रणॉय पुरुष एकल शटलरों के लिए लेटेस्ट बीडब्ल्यूएफ रैंकिंग में एक स्थान की छलांग लगाकर बारहवें स्थान पर पहुंच गए। विश्व टूर फाइनल के रैंकिंग में नंबर एक पर चल रहे प्रणॉय किडम्बी श्रीकांत से एक स्थान पीछे है। मनु भाकर, रिदम सांगवान और अभिधन्य पाटिल ने फाइनल में चीनी टीम के खिलाफ हार का सामना करने के बाद रजत पदक अपने नाम किया। पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन टीम ने कांस्य पदक जीता। मिस्र के काहिरो में चल रहे आईएसएसएफ राइफल और पिस्टल विश्व चैंपियनशिप 2022 में भारतीय निशानेबाज मनु भाकर, रिदम सांगवान और अभिदन्य पाटिल वाली टीम ने रविवार को महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम स्पर्धों में रजत पदक जीता। चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में तीन सदस्यीय भारतीय टीम को चीनी टीम के खिलाफ सोलह शून्य से हार का सामना करना पड़ा। इस हार के साथ ही भारतीय टीम का अभियान रजत पदक के साथ खत्म हुआ। क्वालिफाइंग की पहले चरण में ओलंपियन मनु भाकर, रिदम सांगवान और अभिदन्य पाटिल छठे स्थान पर रहे थे। दूसरे चरण में उन्होंने दूसरे स्थान के साथ स्वर्ण पदक मैच के लिए क्वालिफाइंग किया था। ओलंपियन ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर पेरिस 2026 के लिए कोटा हासिल करने वाले स्वप्निल कुसाले और नीरज कुमार की पुरुषों की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन टीम ने शूट ऑफ में यूएसए को 17-15 से हारकर कांस्य पदक जीता। सगुने आईटीएफ इवेंट में एक जीत ने karman kaur thandi को नवनीतम डब्ल्यूटीए एकल टेनिस रैंकिंग में इक्यानबे स्थान पर दो सौ सत्रहवें स्थान पर पहुंचा दिया। अंकिता रैना अब दो सौ सत्रानबेवें स्थान पर है। karman kaur thandi अब भारत की नंबर वन महिला एकल टेनिस खिलाड़ी है, जिन्होंने रविवार को कनाडा के सगुएने में डब्ल्यू सिक्सटी आईटीएफ इवेंट में अपनी हालिया जीत के बाद लंबे समय से निवासी अंकिता रैना को विस्थापित किया। karman kaur thandi के करियर का अब तक का सबसे बड़ा एकल खिताब जीते ने 26 वर्ष का नवनीतम डब्ल्यूटी टेनिस रैंकिंग में 2017वें स्थान पर पहुंचा दिया, जो पिछली रैंकिंग रिलीज से इक्यानबे स्थान ऊपर था। karman kaur thandi के करियर का अब तक का सबसे बड़ा एकल खिताब जीते ने 26 वर्ष का नवनीतम डब्ल्यूटी टेनिस रैंकिंग में 2017वें स्थान पर पहुंचा दिया, जो पिछली रैंकिंग रिलीज से इक्यानबे स्थान ऊपर था। karman kaur thandi ने 2018 में अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ एक सौ छियानवे रैंकिंग हासिल की। सगुने में जीते karman kaur thandi का तीसरा करियर एकल खिताब और वर्ष का दूसरा खिताब था। भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने जून में गुरुग्राम में डब्ल्यू ट्वेंटी फाइव टूर्नामेंट जीता था। और भी ताज़ा खेल खबरों के साथ मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए अलविदा।